महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आपको साधना करनी होगी। धन के लिए आपको मनी प्लांट घर में रखना होगा। आपके सिग्नेचर भी ठीक करना होगा। ये सब कैसे होगा आज पूरी जानकारी दूंगी। आज के बाद आपको धन धान्य की कमी नहीं होगी। आपकी किस्मत का पासा बदल जाएगा। आज आपको शुक्रवार की रात वाली महालक्ष्मी की साधना के बारे में बताने जा रही हूँ। ये साधना कीजिए, अगर सब ठीक रहा तो महालक्ष्मी आप पर कृपा ज़रूर बरसाएंगी। आज आपको महालक्ष्मी को नाराज़ करने वाले कुछ काम बताऊंगी जो गलती से भी आपको नहीं करने हैं। आज उन कामों से बचना है और आपको वो उपाय भी बताऊंगी जिससे रुपए पैसे के साथ साथ आपको प्यार भी मिलेगा। साथ ही घर में आपको मनी प्लांट कैसे रखना है ये भी जानेंगे और सिग्नेचर आपकी किस्मत कैसे बदलेगा इसका पता भी चलेगा। आज शुक्रवार का दिन है, इसीलिए आज मैं आप सभी को रुपए पैसे से जुड़े पांच महा उपाय बताऊंगी। सबसे पहले मुझे बताइए कि क्या आपकी आमदनी में गिरावट आ गई है? शुक्रवार के दिन तीन कुंवारी कन्याओं को घर बुलाकर खीर खिलाएं और पीले वस्त्र और दक्षिणा देकर विदा करें। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। इस दिन दान देने का भी विशेष महत्व है, इसीलिए इस दिन जितना हो सके गरीबों को दान करें। सफ़ेद रंग की चीज़ या खाने की चीज़ का दान करें। वैसे तो लक्ष्मी जी की बहुत सी साधनाएं हैं, लेकिन आज मैं आपको महालक्ष्मी की विशेष साधना के बारे में बताने जा रही हूँ। ये साधना ज़रूर कीजिए क्योंकि ये साधना करने से महालक्ष्मी की विशेष कृपा मिलती है। ये आप सबको पता नहीं होती, अगर आपको पता चल गई तो आपने ठीक से कर ली साधना तो मालामाल होने से कोई नहीं रोक सकता। सबसे पहले जानिए कि आपको अष्टलक्ष्मी की साधना से होता क्या है। जीवन में धन की कमी खत्म हो जाती है, भक्त कर्जे के चक्रव्यूह से बाहर आ जाते हैं, आयु में वृद्धि होती है, बुद्धि तेज होती है, परिवार में खुशहाली आती है, समाज में सम्मान प्राप्त होता है, जिंदगी में प्यार बढ़ता है, लेकिन किसी की अच्छी सेहत में भी फ़र्क पड़ता है, सेहत भी बेटर हो जाती है। अष्टलक्ष्मी साधना की विधि क्या है? शुक्रवार की रात यानी कि आज रात करीब नौ बजे से साढ़े दस बजे के बीच में गुलाबी कपड़े पहन लीजिए और गुलाबी आसन का प्रयोग करिए। गुलाबी कपड़े पर श्री यंत्र और अष्टलक्ष्मी का चित्र स्थापित करें। किसी भी थाली में आप गाय के घी के आठ दीपक जलाएं, गुलाब की अगरबत्ती जलाएं, लाल फूलों की माला चढ़ाएं, मेवे की बर्फी का भोग लगाएं, अष्टगंध से श्री यंत्र और अष्टलक्ष्मी के चित्र पर तिलक करें और कमलगट्टे हाथ में लेकर आप इस मंत्र का यथासंभव जाप करें। मंत्र बहुत आराम से बोल रही हूँ, नोट कीजिए, फोटो भी ले ले सकते हैं। ऐं ह्रीं श्रीं अष्टलक्ष्मी ह्रीं सिद्धे मम गृहे आगच्छ आगच्छ नमः स्वाहा। जाप पूरा होने के बाद आठों दीपक घर की आठ दिशाओं में लगा दें और कमल गट्टे पर तिजोरी में स्थापित करें।
अब आपको आज का दूसरा महा उपाय क्या है, चलिए ये बताती हूँ। क्या घर का बजट हर महीने गड़बड़ हो जाता है? शुक्रवार को पीले कपड़े में लक्ष्मी पांच पीली कौड़ी और थोड़ी सी केसर चांदी के सिक्के के साथ बांधकर धन स्थान पर रखें जहां पर आप पैसे रखते हो। कुछ ही दिनों में इसका प्रभाव दिखाई देने लगेगा। मुझसे कई दर्शक मनी प्लांट से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं। आइए आपको जवाब दिए देती हूँ मनी प्लांट से जुड़े हर बड़े सवाल का जवाब, जिससे आपको पता चलेगा मनी प्लांट घर में लगाते समय क्या सावधानी बरतें। इस दिशा में मनी प्लांट ना रखें, कभी भी ईशान कोण नॉर्थ ईस्ट दिशा में ना रखें। इससे अगर मनी प्लांट नीचे की तरफ गिरता है तो सेहत और पैसों पे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। ज़मीन पर ना फैलाएं। हमेशा ध्यान रहे कि मनी प्लांट की बेल कभी भी ज़मीन पर नहीं फैलानी चाहिए। ऐसा होने पर घर में कई तरीके के नुकसान के कारण बन जाते हैं। घर के अंदर लगाएं मनी प्लांट। मनी प्लांट को बाहर लगाने की जगह घर के अंदर लगाना शुभ होता है। इसे गमले या बोतल में लगाया जा सकता है। मुरझाने ना दें। ये पौधे का मुरझाना, सफ़ेद हो जाना भी अच्छा नहीं माना जाता। रोज़ मनी प्लांट को पानी दें और सफ़ेद या मुरझाई पत्तियों को काट दें। मनी प्लांट का पौधा रिश्तों के साथ साथ धन में भी मधुरता लाता है। इसे भूल कर भी पूर्व पश्चिम यानी कि नॉर्थ वेस्ट में नहीं लगाएं, वरना पति पत्नी के बीच तनाव हो सकता है। कहाँ मिलेगा आपको मनी प्लांट लगाने से फ़ायदा, ये जानिए। इसको साउथ ईस्ट में लगाने का बहुत अच्छा माना जाता है। इसे गणेश जी की और माँ लक्ष्मी की दिशा मानी जाती है। यहाँ मनी प्लांट सुख समृद्धि बढ़ाता है और ईस्ट में भी लगा सकते हैं। आइए बात करते हैं आज के तीसरे महा उपाय की। सवाल ये है कि क्या आपके पास कभी पैसा होता है ना, लेकिन आज घटता ही चला जा रहा है? क्या जेब में पैसा टिक नहीं पाता? फ्राइडे को शाम के समय, अब से थोड़ी ही देर बाद शाम हो जाएगी, आपको घर के ईशान कोण में गाय के घी का दीपक जलाना है। बाती में रुई की जगह पे लाल रंग के धागे का यूज़ करना है और थोड़ी सी केसर भी उसमें डाल देना है। लक्ष्मी जी बहुत प्रसन्न होंगी। अब मैं आपको वो संकेत बताने जा रही हूँ जो मैं नहीं, खुद माँ लक्ष्मी आपको देती हैं। आपको बस वो संकेत पता होने चाहिए और पता होना चाहिए वो तरीके जिससे माँ लक्ष्मी खुद आपके पास आए। तो चलिए जानते हैं। खुजली होना यानी कि पैसे का संकेत समझा जाता है, लेकिन कहाँ खुजली होनी चाहिए वो जानिए। अगर आपके शरीर के दाहिने भाग या सीधे हाथ में इचिंग हो रही है तो ये समझिए कि ये लक्ष्मी आने वाली है, लेकिन ये मेल्स के लिए एप्लीकेबल है, फीमेल्स के लिए ऑपोजिट। इसी तरह आपको लगेगा कि बैंक किसी काम से आप जा रहे हैं, अगली बार जो मैं बता रही हूँ उससे ध्यान दीजिएगा। बैंक में पैसे कम जमा कराते वक्त अगर रास्ते में गाय आ जाए तो आपके पैसे वाले सारे काम पूरे होंगे। यही नहीं, आप पैसे से रिलेटेड किसी भी काम पर जा रहे हो और आपके रास्ते में कोई सुंदर स्त्री आ जाए तो समझ लीजिए कि माँ लक्ष्मी का संकेत है, आपका काम बनेगा और पैसा भी आएगा।
ऐसा कई बार होता है कि आप किसी को पैसा देते हैं या लेते हैं और कुछ आपके हाथ में रह जाए, अगली बार ये हो तो इसे धन का संकेत समझना होगा। अगर आपके यहाँ सोकर उठते ही सुबह कोई ज़रूरतमंद मांगने आ जाए तो नाराज़ होने की ज़रूरत नहीं है। ये समझना चाहिए कि आपका दिया हुआ पैसा वापस आने वाला है। ज़रूरतमंदों को कभी खाली हाथ ना लौटाएं। अगर आप धन संबंधित काम के लिए कहीं जाने वाले हैं और कपड़े पहन रहे हैं और जेब से पैसे गिरें तो ये आपके लिए धन प्राप्ति का संकेत है। वो पैसे को उठाकर जेब में रख लीजिए, लेकिन हो सके तो किसी को दान कर दीजिए और अच्छा रहेगा। नेवले को सिर्फ सांप को मारने वाले जानवर के रूप में नहीं देखा जाता। कहीं ये जाते समय अगर नेवला दिख जाए तो ये धन प्राप्ति का संकेत है। यही नहीं, आप सोकर उठें और उस समय नेवला आपको दिख जाए तो गुप्त धन मिलने की संभावना बढ़ जाती है। आइए अब आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बता देते हैं। क्या पैसे का फायदा नहीं हो रहा? आप शुक्रवार के दिन श्री यंत्र पर गाय के दूध से अभिषेक करें और अभिषेक का जल पूरे घर में छिड़क दें। श्री यंत्र को कमल गट्टे के साथ धन स्थान पर रख दें, इससे धन लाभ होने लगेगा। आपको इन्वेस्टमेंट के अच्छे रिजल्ट दिखने शुरू हो जाएंगे। आपको लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए क्या करना चाहिए ये तो मैं आपको बता रहती हूँ, लेकिन आपको लक्ष्मी जी को नाराज़ होने से रोकने के लिए क्या करना है, इसको आपके लिए आपको क्या करना है, किन चीज़ों को जानना है, ये बेहद ज़रूरी है। तो चलिए अब आपको बता देती हूँ। आप जब भी खाना खाते हैं तो अपनी प्लेट पर ज़रूर ध्यान दीजिए। अगर आपकी प्लेट पर खाने के बाद कुछ छूट जाता है, अगर आपकी थाली झूठी छोड़कर जाते हैं आप, तो लक्ष्मी जी आपसे नाराज़ हो सकती हैं। अगर खाना खाने के बाद झूठे बर्तनों को सही स्थान पर न रखा जाए तो शनि और चंद्र के दोष साथ काम करते हैं और लक्ष्मी जी की कृपा नहीं मिल पाती। अब एक और ज़रूरी बात सुनिए, मैंने देखा है, आपने देखा होगा कि कुछ लोग अपने नाखून चबाते रहते हैं। ऐसे बहुत से लोग आपको मिलेंगे जो नाखून चबाते हैं। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो सावधान हो जाइए, यह आपकी सेहत के लिए तो ख़राब है ही, साथ ही आपको कंगाल भी बनाता है। माँ लक्ष्मी ऐसे लोगों के पास कभी भी नहीं आएंगी, उनकी कृपा नहीं मिलेगी। जब आपके घर कोई मेहमान आता है तो आप क्या करते हैं? आप उसका स्वागत नहीं करते, आप उसका सम्मान नहीं करते। अगर ऐसा करते हैं तो महालक्ष्मी भी आपका सम्मान नहीं करती। अगर कोई मेहमान आए तो उससे कुछ भी ना दे तो पानी ज़रूर पिलाइए। ऐसा नहीं करेंगे तो आपकी कुंडली पर राहु का बुरा प्रभाव होगा। मेहमान को ठंडा पानी पिलाने से राहु के दोष दूर होते हैं। वैसे भी स्वच्छता अभियान चल रहा है, इसीलिए आपको खुद भी साफ रहने की ज़रूरत है और घर को भी ठीक करने की ज़रूरत है। अगर आप साफ सुथरे होंगे तो महालक्ष्मी आपको ज़रूर धनवान बनाने के योग खोलती हैं। जितने भी सफल लोग आपको मिलेंगे वो साफ सुथरे ज़रूर दिखेंगे, इसीलिए इसके पीछे की वजह बताने की ज़रूरत नहीं है। आपको महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अपने कुछ ग्रह भी ठीक करने होंगे। आप अगर बुध, सूर्य, शुक्र और चंद्रमा के दोषों को दूर करेंगे तो आपको हर रोज़ पेड़ पौधों को पानी देना चाहिए, ये मस्ट है आपके लिए। आपको पेड़ पौधों की देखभाल करने वालों को टेंशन, डिप्रेशन और ब्लड प्रेशर की समस्या रहती ही है। घर के पौधे आपके परिवार के सदस्यों की तरह होते हैं। जिस घर में सुबह शाम पौधों को पानी दिया जाता है, ऐसे घर के सदस्य हर परेशानी का सामना डट के कर लेते हैं। मैंने आपको साफ सफाई की बात तो की ही थी। अगर आपके घर में जूते चप्पल इधर उधर फेंके जाते हैं, ये आदत आपको बड़ी ही मुश्किलों में डाल सकती है। घर में बेतरीके से रखे हुए जूते चप्पल दुश्मनों को मजबूत करते हैं, जिससे आपका मान सम्मान घटता है और लक्ष्मी जी दूर जाती हैं। और इसी से जुड़ी एक और जानकारी ले लीजिए। अगर आपके घर में बिस्तर इधर उधर फैले रहते हैं, चादरें तकिए हमेशा गंदी रहती हैं, चादरों में सिलवटें रहती हैं, तो भी आप मान सम्मान का शुभ फल नहीं मिलेगा। ऐसे लोग खुद भी परेशान होते हैं और दूसरों को भी परेशान करते हैं। बिस्तर को साफ और सही ढंग से रखने पर आपके सब काम बनते हैं। अब आपके बोलने की आदत पर भी बात बताती हूँ। देखिए, अगर आपको, अगर जब आप बात करते हैं और ज़ोर ज़ोर से बोलते हैं तो इस आदत को भी बदल लेना चाहिए। ये आदत भी आपके लिए जो है बहुत ही हानिकारक है। ज़ोर ज़ोर से बोलने वाले से शनि नाराज़ हो जाते हैं। जो ज़ोर ज़ोर से चीख चीख कर बात करते हैं, बेफिजूल की बात करते हैं, अपने बड़ों का अपमान करते हैं और उनका मजाक बनाते हैं, और इनकी ऐसी आदतें इनको कंगाल बना सकती हैं। ऐसे घर में देवी देवताओं का वास नहीं होता, बरकत नहीं होती। इसीलिए हमेशा धीरे धीरे और संभल कर बात करें। अगर आपने ये सब अपना लिया तो फिर आपको महालक्ष्मी आपसे हमेशा प्रसन्न रहेंगी, किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। अगर आपको लगता है आपके Social रिलेशनशिप्स बहुत अच्छे नहीं हैं, तो कोई ऐसे दोस्त या ऐसे घर से जहाँ पे संपन्नता हो, प्रॉस्पेरिटी हो, उनके घर से मनी प्लांट की एक डंडी तोड़कर ले आइए। इसको अपने घर के ईस्ट में लगाइए, चाहे पानी के अंदर लगाइए या आप मिट्टी के अंदर लगाइए। जब दूसरे के घर का, किसी प्रॉस्परस घर का मनी प्लांट आपके घर में पनपता है और ईस्ट डायरेक्शन में रखा जाता है, तो वो प्रॉस्पेरिटी आपके घर भी आती है। फेसबुक पर रजत राय ने हमारे साथ में अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। देखिए, रजत को लैक ऑफ कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम है, जिससे वो परेशान हैं और उपाय जानना चाहते हैं। आपको अगर लगता है कि घर में प्रॉस्पेरिटी नहीं है तो महालक्ष्मी की ऐसी पिक्चर जिसमें उनके हाथ से सिक्के निकल रहे हों, घर के नॉर्थ में लगाइए और वहीं खड़े होकर श्री सूक्त का पाठ कीजिए। एंटरटेनमेंट की बात हम बाद में करेंगे, आपके कल को अच्छा करते हैं। क्या करें अपनी राशि के हिसाब से जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग, आप लोग कच्चा नारियल ज़रूर खाएं। लक साथ दे रहा है आपका 60%। वृषभ राशि के लोग, आपके काम में नया डिसीजन लेना आपको फ़ायदा देगा। लक साथ दे रहा है आपका 73%। मिथुन राशि के लोग, तुलसी वाली चाय पीजिए आप। भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। कर्क राशि वाले लोग, चने की दाल कल खाएं, गरीबों में भी बांटें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 71%।
सिंह राशि के लोग सुबह देर तक न सोएं, लक साथ दे रहा है आपका 54%। कन्या राशि के लोग सुबह उठकर योग करें, लक साथ दे रहा है आपका 69%। तुला राशि के लोग कपड़ों में ऑरेंज कलर पहने कल, भाग्य साथ दे रहा है आपका 77%। वृश्चिक राशि वाले लोग काला पेन अपने साथ रखें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। धनु राशि के लोग पुराने दोस्तों से बात करें, किस्मत साथ दे रही है आपका 67%। और मकर राशि वाले लोग बच्चों की सेहत का खास ख्याल रखें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। कुंभ राशि वाले लोग ज़्यादा खाना खाने से बचिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 74%। और मीन राशि वाले लोग सावधानी से चलिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 52%। मेरी क्लास में आपका स्वागत है। अब आपको वो सिग्नेचर बनाना सिखाती हूँ जो सफलता की ओर ले जाएगा। आपको ज़रूर जानना चाहिए क्योंकि सिग्नेचर आप ज़रूर करते हैं, बस थोड़ा सा चेंज करना है और अंतर देखिए। जो लोग अपने हस्ताक्षर को नीचे से ऊपर की ओर ले जाते हैं, जैसे कि सपोज़ हम लिखते हैं, किसी ने ऐसे लिखा, ठीक, तो ये नीचे से ऊपर की ओर ले गए ना, ये लोग आशावादी होते हैं, निराशा का भाव उनके स्वभाव में नहीं होता। ऐसे लोग भगवान में आस्था रखने वाले होते हैं, जीवन में ऊपर की ओर बढ़ते रहते हैं। इस तरह सिग्नेचर करने वाले लोग दूसरे लोगों को लीडर बनने की इच्छा, मतलब ये इनमें लीडरशिप क्वालिटी ज़्यादा होती है। अब जिन लोगों के सिग्नेचर ऊपर से नीचे की ओर जाते हैं, जैसे अभी ऊपर से नीचे चले गए ना, ऐसे लोग नेगेटिव थॉट वाले हो सकते हैं। ऐसे लोग किसी भी काम में असफलता की बात पहले सोचते हैं। जिन लोगों के सिग्नेचर एक जैसे बराबर नहीं दिखाई देते, जैसे कभी लिखा इस तरीके से, कभी इस तरीके से कर दिया, ऐसे होते हैं। वो मानसिक रूप से अक्सर स्थिर नहीं होते। इन्हें दिमाग वाले काम करने में अक्सर दिक्कत होती है या ओवर एग्जर्ट करते हैं माइंड को। साथ ही इनके विचारों में बदलाव होते रहते हैं। ये लोग किसी एक बात पर अड़िग नहीं रह पाते। जिन लोगों के सिग्नेचर से कटे हुए दिखाई देते हैं, जैसे किसी ने लिखा इस तरीके से लिखा और काट दिया, तो ऐसे कटे हुए दिखाई देते हैं, वो नेगेटिव विचारों वाले होते हैं। इन्हें किसी भी काम में असफलता पहले नज़र आती है। इसी वजह से नए काम करने में इन्हें कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अगर कोई सिग्नेचर के आखिर में लंबी लाइन खींचता है, जैसे कि ऐसे लंबी लाइन खींचता है, तो ऐसे लोग एनर्जेटिक होते हैं। ऐसे लोग दूसरों की मदद के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, किसी भी काम को पूरे मन से करते हैं और सफलता भी प्राप्त करते हैं। जो लोग सिग्नेचर करते समय अपना मिडिल नेम पहले लिखते हैं, कैसे होगा ये, आइए आपको बताती हूँ। जैसे किसी का मिडिल नेम है, जैसे राम कुमार मल्होत्रा, अगर सपोज इस तरह से नाम है तो अगर कोई लिखता है कुमार राम मल्होत्रा, इस तरीके से लिखता है, तो मिडिल नेम पहले लिख दिया ना। ऐसे लोग अपनी पसंद नापसंद को ज़रूरी समझते हैं, इसके बाद ये काम को पूरा करने लग जाते हैं। आइए आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय जानते हैं। सवाल ये है कि क्या एकदम से पैसा चाहिए? काली मिर्च के पांच दाने अपने सिर पे सात बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर चार दाने चार डायरेक्शन में फेंक दें, पांचवा आकाश की ओर छोड़ दें। ऐसा करने से एकाएक धन मिलने के योग बनते हैं।